नमस्कार, आदाब, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। इस हफ्ते इंटरनेट के 50 साल पूरे हुए हैं और इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ है प्रबीर पुरकायस्थ, जो हमें और बताएंगे कि इंटरनेट कैसे बना, क्यों बना और इसका क्या प्रभाव है। तो प्रबीर, सबसे पहले तो हमें यही बताइए कि इंटरनेट का जो निर्माण हुआ वो क्यों हुआ और कैसे हुआ?
देखिए, इंटरनेट के निर्माण आप जानते ही हैं, जो पब्लिक इतिहास है उसकी, कि एक आर्पानेट प्रोजेक्ट था, वो डिफेंस डिपार्टमेंट की प्रोजेक्ट थी अमेरिका में, जिसके ज़रिए कंप्यूटर नेटवर्क बनाने की प्रस्ताव रखा गया। और ये जो आप 50 साल की बात आप कर रही हैं, तो वो उस 50 साल की ही उसका ये है कि एक कंप्यूटर एक यूनिवर्सिटी रिसर्च लैब से दूसरा रिसर्च लैब में कम्युनिकेशन कर पाया। हालांकि कम्युनिकेशन लॉगिन के जगह पर एलो करके ही ख़त्म हो गया था, फिर भी दो कंप्यूटर बातचीत किया, इसको कंप्यूटर इंटरनेट का शुरुआत कह सकते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क का शुरुआत है, नेटवर्क से लेके आज जो हम इसको इंटरनेट कहते हैं। कंप्यूटर कंप्यूटरों की नेटवर्क जो है उसको इंटरनेट अब कह सकते हैं। तो ये जो है उससे शुरुआत हुआ मानते हैं। इसकी और दो इतिहास है, एक तो इसकी टेक्निकल इतिहास, एक तो जब हमने कहा कि पब्लिक हिस्ट्री है। टेक्निकल इतिहास इतना नैरो नहीं है, उसमें बहुत सारे लोगों की शिरकत है, बहुत सारे चीज़ों की शिरकत है जिससे इंटरनेट फाइनली निकलता है। इसको जिसको मैं कहता हूँ कि ऑफिशियल हिस्ट्री सिर्फ एक ही पार्ट इतिहास की है जो रेट्रोस्पेक्टिवली हमको देखने को, बाद में हमको देखने को मिलता है कि अच्छा ये लकीर थी। लकीर इस तरह से होता नहीं, बहुत सारे स्रोत से जाके अल्टीमेटली इंटरनेट बनता है। मैं एक स्रोत को इस पर चिन्हित करना चाहूँगा जो लोग शायद भूल गए हैं कि साइक्लेड्स एक नेटवर्क था जिसके ज़रिए जो आज की जो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है जिसके वो निकल के आता है, जिसको कहते हैं साइक्लेड्स नेटवर्क पे डेटाग्राम जो था उसका जो फॉर्मेट था पैकेट्स का, और होस्ट कंप्यूटर उसको जिम्मेदारी थी आगे बढ़ाना, भेजना। तो ये जो प्रोटोकॉल थी आर्पानेट के प्रोटोकॉल नहीं थी, ये बाद में जो है आर्पानेट में, आर्पानेट प्रोजेक्ट में बाद में आया, जो बाद में ईथरनेट की आपका T C P I P protocol बोल के अभी उसको सभी जानते हैं। तो इसकी स्रोत भी बहुमुखी थी, एक स्रोत नहीं था उसका, और इसीलिए उस इतिहास को भी हमें याद करना चाहिए, ख़ासतौर से लुइस पुजॉन जिसका नाम लोग आजकल करते नहीं है, दूसरे लोगों का नाम होती है। इसके बाद टिम बर्नर्स ली का भी नाम होता है, जिन्होंने आपका जो कहते हैं कि W W W world wide web की जो स्थापना की, एच टी एम एल लैंग्वेज की स्थापना की।
जी।
तो बहुत सारे इस तरह के स्रोत हम गिन सकते हैं। पर ये तो रही टेक्निकल इतिहास जिसे कह सकते हैं। हम देख सकते हैं टेक्निकल इतिहास में डार्पानेट के अलावा, आर्पानेट के अलावा और क्या-क्या स्रोत उस पर मिले थे।
तो उसके और एक जो इतिहास है जो आजकल बातचीत उसकी नहीं होती है, वो है कि इसकी मिलिट्री उत्स जो है ये सिर्फ रोबस्टनेस के लिए एक डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क नहीं थी, इसके पीछे Surveillance की भी एक निगाह थी पहले से ही, क्योंकि जो लोग Surveillance चाहते थे वो वियतनाम वॉर से अमेरिका की वहाँ पर जो बहुत सारे सेंसर्स के ज़रिए बहुत सारे इंफॉर्मेशन को एकत्रित करके उसको कैसे एनालाइज करना है, इसकी भी एक इंटरेस्ट थी और दोनों इकट्ठा मिल के काम कर रहे थे ताकि इन सब चीज़ भी इस आरपानेट पे पहले से ही शामिल कर दी जाए, ताकि एक कंप्यूटर नेटवर्क की जो पावर है इसको Surveillance के लिए इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इंक्लूडिंग उसको तस्वीरों की पिक्चर्स जो बहुत 20 साल 25 साल 30 साल लगा उसको एक स्तर पे पहुंचने की, पर उसकी शुरुआत उसी वक्त से शुरू होता है। और शायद यही वजह है कि जो हम आज आजकल कंप्लेन करते हैं इंटरनेट पे Privacy की प्रोटेक्शन नहीं है, शायद ये एक्सीडेंटल नहीं था, शायद पहले से ही इसको सोच के ही ऐसे बनाया गया था। तो ये सब इतिहास भी हमें देखनी पड़ेगी। तो आज के जब इंटरनेट को देखते हैं, सिर्फ उसकी ऑफिशियल हिस्ट्री को ना देखें, और भी जो स्रोत है और जो सोच है उनको भी देखें, ताकि हम समझ सकते हैं आज हम जहाँ पहुँचे हैं ये एक्सीडेंटली नहीं पहुँचे, इसके पीछे और भी वजह था इसलिए आज हम यहाँ पर है। जिसको आज का Surveillance स्टेट की जो बात होती है, चाहे अमेरिका हो चाहे दूसरे देश हो, Surveillance स्टेट का यही वजह है कि इस पे इंटरनेट के कुछ चीज़ें इस पे जुड़ी हुई है जिसको हम आज भूल रहे हैं।
तो आज के इंटरनेट की अगर हम और बात करें तो टिम बर्नर्स-ली, जिनका आपने अभी नाम लिया, जिन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब बनाया, उन्होंने कहा ये पचासवीं सालगिरह पे कि इंटरनेट में ये शक्ति है कि वो हमारी ज़िंदगी को अच्छे के लिए बदल सके, पर अब उस शक्ति का एक तरीके से उस शक्ति को उल्टा जा रहा है, दुरुपयोग हो रहा है।
दुरुपयोग हो रहा है।
तो आपको क्या लगता है इस विचार पे आपका क्या कहना है?
देखिए, टेक्नोलॉजी के दोनों पहलू होते हैं। कोई टेक्नोलॉजी शायद ऐसा हो जो सिर्फ उस पर एक पहलू हो, शायद न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बात कह सकते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी तो खैर खास उसका फ़ायदा नहीं निकला और न्यूक्लियर बॉम्ब भयावह चीज़ बन के हमारे सामने अभी भी है। पर मोस्ट टेक्नोलॉजीज, ज़्यादातर टेक्नोलॉजीज की दोनों पहलू होते हैं। तो इंटरनेट के ज़रिए हमारा उस वक्त सोच था कि वो एक ऐसा जगह होगा जिस पे इंफॉर्मेशन हम आसानी से एक दूसरे को भेज पाएंगे और उसमें हमारी मीडिया की जो आजकल जो ताकत है उस ताकत को हम विकेंद्रीकरण कर पाएंगे, वो केंद्रीकरण नहीं होगा जैसे कुछ कंपनियों के हाथ में सिर्फ नहीं होगा।
पर उसमें दो चीज़ हुई। एक तो उस वक्त इंटरनेट पे कमर्शियलाइजेशन नहीं थी, पर अमेरिकी सरकार ने एक वक्त इसको सोचा कि इसको कमर्शियलाइजेशन इसीलिए करना है कि इससे हम दुनिया की कॉमर्स को इसके ज़रिए कैप्चर कर पाएंगे, कम्युनिकेशन को कैप्चर कर पाएंगे और हमारी कंपनी ये कर पाएगी। इसीलिए उन्होंने पूरा इस ढांचे को, स्ट्रक्चर को, उसको अपने कंपनियों का कंट्रोल में दे दिया। और I can जो इसकी बॉडी बनाया और डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के अंदर लाइसेंस के ज़रिए वो चलाता है और I can इसका पूरा जो आईपी एड्रेसेस वगैरह सब है, प्रोटोकॉल्स है, वो I can के ज़रिए होता है। तो अमेरिका का एक डायरेक्ट कंट्रोल शायद इस तरह से ना कहे, पर इनडायरेक्ट कंट्रोल अमेरिकन सरकार की है और एक हिसाब से डायरेक्ट कंट्रोल इस वक्त उनकी कंपनियों की है। तो एक तो ये हुआ इसका पहलू। दूसरी बात यह है कि इन कंपनियों में सबसे आजकल जो प्रमुख कंपनी है, Google हो, Facebook है, इनकी इनके बारे में हमने नहीं सोचा था कि इंटरनेट की डिसेंट्रलाइज स्ट्रक्चर से एक सेंट्रलाइज स्ट्रक्चर उभर के आएगा, प्लेटफॉर्म कंपनीज बन जाएंगी जिस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम एक दूसरे से बात करेंगे। नेटवर्क जो पहले थी पीयर टू पीयर कम्युनिकेशन, एक दूसरे से डायरेक्टली बात करते करते थे, इसके जगह पर हम Google के ज़रिए बात करेंगे, Facebook के ज़रिए बात करेंगे। आजकल 70% इंटरनेट की ट्रैफिक दुनिया की सिर्फ Google और Facebook दो कंपनियों के ज़रिए होते हैं। एक आपस में जब हम ईमेल भी करते हैं, हम Google के ज़रिए करते हैं, Google से कनेक्ट करके करते हैं, हम इंटरनेट के जब वहाँ जाते ही नहीं है। तो इंटरनेट के जगह पर दो कंपनियों ने 70% इंटरनेट को कब्जा कर लिया एक हिसाब से। तो इस पे देखना पड़ेगा प्लेटफॉर्म्स जिसके बारे में हमने सोचा नहीं था, जब आते हैं तब ये जितने चीज़ें हम कहते हैं कि वायरलिटी, फेक न्यूज़ जो आज की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, उसको अगर आप देखें तो प्लेटफॉर्म्स की फ़ायदा इसी से है कि वो जितना बढ़ा पाएंगे, जितना कम्युनिकेशन बढ़ेगा, उसकी इनके एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू बढ़ेगा। तो फेक न्यूज़ जल्दी फैलता है, हेट न्यूज़ ज़्यादा फैलता है, मार धाड़ करने की खबर जो है सब लोग फैलाना चाहते हैं, शांति की खबर भी इतनी शायद क्या कहते हैं वायरलिटी नहीं होता। अच्छी चीज़ों में वायरलिटी कम है, जैसे इंटर इस पे कहते हैं, इकोनॉमी में कहते हैं bad coins drive out the good, अच्छे कॉइन्स को बुरे जो, जो फर्जी कॉइन्स है वो ड्राइव आउट कर देते हैं। उस तरह के यहाँ भी शायद हो रहा है। और प्लेटफॉर्म इकोनॉमी, प्लेटफॉर्म जो कंपनियां हैं इसमें इनकी इंटरेस्ट है कि वायरलिटी रहे। और जब वो आजकल फेक न्यूज़ कंट्रोल करने की बात है, वो कह रहे हैं कि हम New York times, Washington post जैसे अखबारों को देखेंगे उससे हम फेक न्यूज़ करेंगे। इसका मतलब अमरीकी सरकार की जो रवैया है, जो सोच है, वही उनकी मीडिया में आती है और वही चीज़ वो उसको फेक नहीं कहेंगे, कहेंगे हकीकत है और सब न्यूज़ गलत है।
जी।
इसका मतलब ईरान में के ख़िलाफ़ जो हो रहा है, सीरिया में जो हो रहा है, लेबनान में जो हो रहा है, लीबिया में जो जो हो रहा है, ये सब अमरीकी निगाह से देखी जाएगी और सब कुछ जो इसका विरोध करता है, हकीकत भी हो तो उसको करार दिया जाएगा फेक न्यूज़। जैसे सद्दाम की वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन में थी 2003 के पहले, अमेरिका के अटैक के पहले।
जी।
तो ये एक खतरा सबके लिए है कि कैसे हम सही माने में हकीकत को आम आम जनता के सामने ला पाएँ और इस प्लेटफॉर्म कंपनियों के कंपनियों के खिलाफ कैसे लड़ पाए। चीन के अलावा जिन्होंने अपने इंटरनेट को प्रोटेक्ट किया, जिसको मैं उसको एक Surveillance के हिसाब से नहीं देखना देख देखना चाहिए, क्योंकि अब हम जानते हैं एनएसए के बाद कि Snowden के बाद कि अमेरिका पूरा Surveillance अपने सिटीजन्स पे जारी रखता है और दुनिया को सबको Surveillance के अंदर रखता है।
हम्म।
सिर्फ चीन में व्यर्थ हुआ है क्योंकि चीन उसका जो ग्रेट फायरवॉल ऑफ चाइना कहते उसके ज़रिए उसने एक प्रोटेक्टेड स्पेस बनाया अपनी कंपनियों के लिए। तो अमेरिकन कंपनी के बाद सबसे बड़े प्लेटफॉर्म कंपनी इस वक्त चीन है और उस ये दो ही कम दो ही देशों को कंपनियों में लगता है इंटरनेट के ऊपर लड़ाई है।
जी।
तो ये एक और एक पहलू है कि कैसे इन चीज़ों को प्रोटेक्ट किया जा सकता है, ये हमें सोचना पड़ेगा, क्योंकि कमर्शियल स्पेस अब जो है प्रमुख बन चुका है और पहले जो साइंटिफिक और नॉलेज स्पेस था वो करीब करीब एक किनारे ही है इंटरनेट का। ये सबसे बड़ी परिवर्तन नब्बे के दशक से लेके आज हुआ है।
तो प्रबीर, आपको क्या लगता है हम इंटरनेट को कैसे और सुरक्षित और एक्सेसिबल और डिसेंट्रलाइज्ड बना सकते हैं?
देखिए, डिसेंट्रलाइज कैसे बनाना शायद मुश्किल है, पर एक बात ज़रूर कह सकते हैं, जो Elizabeth Warren जैसे सेंट्रिस्ट लीडर्स है अमेरिका में, जो डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंशियल नॉमिनी बनना चाहती है, उनके ज़रिए भी आ रहा है कि जो बड़े बड़े कंपनियों कंपनियां हैं इनके ऊपर रोक लगाई जाए, इनको ब्रेकअप कर दी जाए ताकि एक Google एक Facebook ना हो, ताकि कंपटीशन इनमें जारी रहे।
जी।
उससे कुछ फ़ायदे होंगे। इस तरह से ए टी एन टी जिसको माँ माँ बेल कहा जाता है, उसको तोड़ के सेवन सिस्टर्स बनाया गया था, सेवन बेल कंपनी बना दी गई थी ताकि कंपटीशन रहे, मोनोपोली एक कंपनी की ना रहे। तो इस तरह की कुछ चीज़ें जो टिम टीम वू जो नेट न्यूट्रलिटी की जो शब्द निकाले हैं उन्होंने, इन इस तरह के चीज़ों को हमें सोचना पड़ेगा। उन्होंने भी कहा है कि मोनोपोली को कर्ब करना, कंट्रोल करना, ये पूंजीवाद के हित में है। तो ये गैर पूंजीवादी सोच नहीं है, पूंजीवादी सोच ही है कि जो एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर्स है वो अगर उस किसी के कब्जे में आ जाता है तो दूसरे कंपनियों उसके सामने फीके पड़ जाते हैं और उनका भी प्रॉफिट्स उनके पास चला जाता है। ऐसे मोनोपोलीज को तोड़ देना चाहिए। दूसरी बात, देशों की है, वो कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। इसमें भी है कि अपने पूंजीपति के पास जाएंगे या और कुछ करेंगे, ये सवाल आती है। क्योंकि अगर अमेरिका के सामने आत्मसमर्पण कर देते हैं तो इसका मतलब उनका इकोनॉमी भी एक हिसाब से अमेरिका के कंट्रोल में चला जाएगा, क्योंकि इंटरनेट के ज़रिए आजकल बहुत सारे आर्थिक चीज़ें कंट्रोल होती है। तो उस पर हम जैसे जस्ट नेट कोalition करके एक हमारी अलायंस है, ग्लोबल अलायंस है, उस पर हमने ये कहा है कि इंटरनेट एक फंडामेंटल इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया की है, देशों की है, इसको पब्लिक यूटिलिटी की तरह इस्तेमाल करना चाहिए, हर सबके हित में करना चाहिए और इस पर डायरेक्टली जनता की कंट्रोल होनी चाहिए, ताकि ये सिर्फ कुछ चंद कंपनियों के हित के लिए नहीं होना चाहिए, सिर्फ चंद कंपनियों के प्रॉफिट के लिए नहीं होना चाहिए। जिस तरह सड़कें हैं, जिस तरह रेल होनी चाहिए, जिस तरह बिजली होनी चाहिए, जिस तरह टेलीकॉम नेटवर्क होना चाहिए, हालांकि ये हर चीज़ों पर आजकल इस पर बहस है कैसे ये होनी चाहिए, उस तरह इंटरनेट को भी एक पब्लिक यूटिलिटी की तरफ पब्लिक गुड के लिए इस्तेमाल करनी चाहिए। मेरे ख्याल से उस तरह की चीज़ों हमें ले आना पड़ेगा लोगों के सामने, ताकि इसके पीछे एक लोकमत तैयार कर पाएँ और इस इन चीज़ों को सिर्फ लोकल लेवल पे नहीं, ग्लोबल स्तर पे इसको कायम करें। आखिरी बात है कि Surveillance के ख़िलाफ़ हम क्या कर सकते हैं, तो इंटरनेट प्रोटोकॉल टेक्निकल लड़ाई भी हमारी है, इन प्रोटोकॉल्स पे कैसे हम Surveillance के ख़िलाफ़ Privacy की जो फंडामेंटल राइट मानी गई है, सुप्रीम कोर्ट की भी इस पर राय आई हुई है, तो उसको कैसे हम उसको लागू कर सकते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल्स के अंदर भी, इसको भी हमें देखना है।
तो शुक्रिया प्रबीर आज हमसे बात करने के लिए। आज के लिए इतना ही, देखते रहिए NewsClick.